desh ab tak news channel में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर gohana से आ रही है। gohana में जीजा की दरिंदगी, साले ने काम के बदले पैसे मांगे तो करंट लगा कर की हत्या, पुलिस ने मामला किया दर्ज, जांच शुरू। gohana में धान मिल में काम करने वाले एक व्यक्ति ने अपने 17 साल के साले की हत्या कर 3 साल पहले उसने साले की बिजली की तारों पर फेंक कर मार डाला और मामले को हादसा दिखाकर पुलिस ने इस मामले को आईपीसी 174 की धारा के तहत कार्रवाई की गई थी। इस मामले में अब gohana सिटी पुलिस ने सास की शिकायत पर दामाद पर हत्या का मामला दर्ज करवाया है। मामले की जांच कर रहे gohana सिटी थाना के एसएचओ देवेंद्र कुमार ने बताया कि पुलिस को 9 नवंबर 2020 को सूचना मिली थी कि अंकुश नाम के युवक करंट लगने से मौत हो गई थी। पुलिस ने इस मामले में कार्रवाई करते हुए शव का पोस्टमार्टम करवाकर परिजनों को हवाले कर दिया गया था। अब इस मामले में मृतक की मां ने उत्तर प्रदेश निवासी आशा देवी ने यूपी स्टेट में थाना बेला के अंतर्गत शिकायत देकर मामला दर्ज करवाया था, जिस जांच के दौरान मा-, दौरान ये मामला gohana थाना से संबंधित होने के कारण यह मामला उच्च अधिकारियों द्वारा gohana सिटी थाना में कार्रवाई के लिए आया है, जिस पर मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी गई है। उत्तर प्रदेश निवासी आशा देवी ने अपनी शिकायत में बताया कि उसका बेटा 3 साल पहले यहां काम करने के लिए अपने जीजा अनूप के साथ आया था। जब उसके बेटे अंकुश ने अपने ने किए गए काम के पैसे मांगे तो जीजा अनूप से मांगे तो पैसे देने की बजाय उसके जीजा ने अपने साले अंकुश की हत्या कर दी। इस मामले में अब माननीय न्यायालय के आदेश पर आशा देवी के बयान पर अनुज पर अनूप पर हत्या का मामला दर्ज करा है। इस मामले की जांच की जा रही है। इसमें हत्या का कारण बताया गया है कि उसके जीजा ने अपने साले को करंट लगाकर मार दिया था। इस हादसा दिखाकर इस मामले में गहनता की जांच की जा रही है। जांच के बाद ही इस मामले की सच्चाई सामने आ पाएगी। gohana सिटी एसएचओ देवेंद्र सिंह ने बताया कि गौरतलब है कि इस कुछ दिन पहले अनूप ने शराब का नशा कर अपने साथी वीर और उसके रिश्तेदार अभिलेख से जिक्र किया था कि अंकुश के रुपए मांगने पर उसने अपने साथियों के साथ मिलकर उसको बिजली के तारों पर फेंक कर हत्या कर दी है। इसकी मौत होने का उसका अंगूठा लगाकर फोन, मोबाइल फोन खोला तो घर पर सूचना दी, मोबाइल की रिकॉर्डिंग भी डिलीट कर दी। यह जानकारी आशा तक पहुंच गई, जिस पर उसने gohana थाना पुलिस में शिकायत दी है। इस मामले में कितनी सच्चाई है ये जांच के बाद ही स-, अ, खुलासा हो पाएगा।
है इसमें उसके जीजा पर ही अपने साले पर मारने का आरोप है। क्या सर पूरा मामला तो बताइए।
जी। दिनांक नौ ग्यारह बीस दो हज़ार बीस को पुलिस को सूचना मिली थी कि एक अंकुश नाम के लड़के की अ, अ, करंट लगने से मौत हो गई है, जिसकी सूचना पर पुलिस ने मौके पर जाकर उसकी कार्रवाई की गई थी। अ, अब उसकी मां द्वारा यूपी के अंदर थाना बेला में अपनी एक माननीय अदालत के आदेश अनुसार एक शिकायत देकर इस संबंध में मुकदमा दर्ज रजिस्टर कराया गया था, जो दौरान जांच पाया गया कि घटनास्थल थाना शहर gohana से संबंधित है, इसलिए वहां के जो उच्च अधिकारियों हैं उन द्वारा यह मुकदमा आगामी कार्रवाई हेतु हमें प्राप्त होया है, जिस पर मुकदमा दर्ज रजिस्टर कर लिया गया है और जिसकी गंभीरता से जांच की जाएगी।
सर क्या है पूरा मामला?
उ-, उनके द्वारा जो शिकायत दी गई है उसमें ये बताया गया है कि, अ, जो अंकुश नाम का लड़का है वो यहाँ पर काम करने के लिए अपने जीजा अनूप के साथ आया था और उस द्वारा, अ, जब अंकुश ने अपने किए हुए काम के पैसे मांगे तो अनूप ने उसको उसकी हत्या की दी कर दी गई है। उस पर आरोप लगाए गए हैं, जिन आरोपों को देखते हुए, अ, माननीय न्यायालय के आदेश अनुसार मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और इसकी जांच की जाएगी।
सर कुछ हत्या का बताया कैसे की?
हत्या का कारण वही है, उन्होंने बतलाया कि भाई इसको करंट लगाया गया है। अब इन्वेस्टिगेशन में देखो ये चा-, ये चीज़ें सारी क्लियर की जाएंगी, कैसे क्या हुआ, संभावना क्या थी, क्या एक्चुअल में थी या इसमें कोई ना कोई इस प्रकार की बातें रही हैं, उन ची-, वो चीज़ें सभी जो इन्वेस्टिगेशन का पहलू है जांच में सामने आए।
सर ये जो आरोपी है ये फरार है या?
कल मुकदमा दर्ज किया गया है, इनको शामिल तफ्तीश करके आगामी कार्रवाई की।